What's up guys, I hope you are doing well. I am VeeR, welcome to StudY LoveR family. देखिए कितनी शानदार बात यहाँ पर बोली गई है, किसी की सलाह से रास्ते जरूर मिलते हैं पर मंजिल तो खुद की मेहनत से ही मिलती है। यानी कि मैं आप लोगों को बोलूं कि हाँ आप लोग ऐसा कर लीजिए वैसा कर लीजिए, मैं आप लोगों को सलाह दे सकता हूं कि हाँ आप लोग ऐसा कर लीजिए, हो सकता है वो सलाह सही हो गलत हो, वो एक अलग बात है, पर लेकिन अगर मंजिल तक आप लोगों को पहुंचना है तो आप लोग खुद ही काम करना पड़ेगा। हजारों लोग आप लोगों को सलाह देने वाले मिल जाएंगे आज की डेट में, पर लेकिन उनमें से कौन सी सलाह आप लोगों के लिए सही है ये भी आप लोगों को ही चूज करना पड़ेगा। तो इसलिए हमेशा अपना रास्ता खुद से तैयार कीजिए, क्योंकि आप लोगों को आप लोगों से बेटर कोई नहीं जानता है। आप लोग खुद जानते हैं कि आप लोगों की कमियां क्या है, कमजोरियां क्या है, खामियां क्या है, कहां पर आप लोग काम करना है, कौन सा पॉइंट आप लोगों का स्ट्रॉन्ग पॉइंट है, कौन सा वीक पॉइंट है, ये सारी चीजें आप लोगों के अलावा कोई नहीं जानता इस दुनिया में, सबसे बेटर तरीके से आप जानते हैं। तो इसलिए थोड़ा सा तो विश्वास कीजिए यार इस इंसान के ऊपर जो आप लोगों को इतनी अच्छे से जानता है। तो अपने ऊपर आप लोगों को विश्वास करना है बेसिकली। और अगर एक बार आप लोगों ने विश्वास करना स्टार्ट कर दिया ना, तो आप लोगों को विश्वास नहीं होगा कि ये आप लोगों को कितना अच्छा रिजल्ट देने वाला है। और ये रियलिटी है, नहीं यकीन आता तो विश्वास करके देखिए अपने ऊपर। एक नया आंकड़ा यहां पर हमारे सामने निकल कर आ रहा है कोरोना वायरस के केसेस के ऊपर। बात की जा रही है यहां पर दो करोड़ नौ हजार अड़सठ केस ऑल ओवर वर्ल्ड में आज के डेट में हो चुके हैं कोरोना वायरस के, जिसकी वजह से सात लाख तैंतीस हजार तीन सौ इकसठ लोगों की जान जा चुकी है और एक करोड़ अट्ठाईस लाख सतासी हजार एक सौ अठहत्तर लोग यहां से रिकवर कर चुके हैं। तो ये डेटा है कोरोना वायरस का। टॉप पर USA चल रहा है, दूसरे नंबर पर ब्राजील, हमारी कंट्री तीसरे नंबर पर चल रही है। बाईस लाख, ये यहाँ पर टोटल मिलाकर बाईस लाख केस हमारी कंट्री में आ चुके हैं। तो ये इस तरीके से आप लोग समझिए कि हमारी कंट्री जो है वैसे तो तीसरे नंबर पर है, पर लेकिन अगर नंबर ऑफ केसेस के मामले में बात करेंगे तो फर्स्ट नंबर पर है हमारी कंट्री जो केस आ रहे हैं। तो बासठ हजार केस कल आए हमारी कंट्री में, USA में सैंतालीस हजार और बाईस हजार आए ब्राजील के अंदर में। तो इसके चलते हमारी कंट्री तीसरे नंबर पर है वैसे पर, लेकिन नंबर ऑफ केसेस में पहले नंबर पर है। बारह हजार महाराष्ट्र में देखने को मिले, दस हजार आंध्र प्रदेश में, और यहां पर अभी वेस्ट बंगाल भी एक लाख के आंकड़े के क्रॉस करने वाला है। तो फिलहाल अभी महाराष्ट्र, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, दिल्ली और उत्तर प्रदेश एक लाख का आंकड़ा क्रॉस कर चुके हैं। एक हजार लोगों की जान गई कल, और टोटल मिलाकर चवालीस हजार चार सौ छियासठ लोगों की जान हमारी कंट्री में इसकी वजह से जा चुकी है। चौवन हजार लोग यहां से रिकवर किए हैं, जो कि एक अच्छा एंगल भी आप लोग यहां पर बोल सकते हैं। तो ये एक ओवरव्यू है यहां पर जो आज के डेट में केस देखने को कंट्री में मिल रहे हैं। आगे बात करें यहाँ पर आज का जो मैप बेस्ड क्वेश्चन है, ये कावेरी रिवर बहुत ज्यादा news में रहती है, डिटेल में डिस्कस करूंगा जब नेक्स्ट लेक्चर आप लोगों के सामने आएगा, तब तक आप लोग इसको अच्छे से अटेम्प्ट कीजिए। और इसी के साथ में आप लोगों ने बोला था कि सर आंसर राइटिंग भी देते रहिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो आंसर राइटिंग कंटिन्यू रखना चाहते हैं, तो मैं आंसर राइटिंग जरूर दूंगा। आप लोग जिसको लिखना है वो लिखिएगा, कोई फोर्स नहीं है आप लोगों के ऊपर कि आप लोगों को लिखना है, वो जरूर लिखने की कोशिश कीजिएगा। जो नेक्स्ट ईयर की तैयारी कर रहे हैं वो अपनी प्रैक्टिस कंटिन्यू रखिए, जो इस बार दे रहे हैं वो अपना थोड़ा सा अपने हिसाब से काम कर सकते हैं। अगर प्रीलिम्स अच्छे से स्ट्रॉन्ग है तो थोड़ा बहुत देख लीजिए, वरना अपने प्रीलिम्स पर फोकस दीजिए, क्योंकि प्रीलिम्स ही अगर क्लियर नहीं होगा तो फिर आगे काम कैसे चल पाएगा। तो ये चीजें थोड़ा सा आप लोग अपने हिसाब से जैसी प्रिपरेशन है अपने आप को आप लोग मोड़ सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आप लोगों के सामने, इसको अटेम्प्ट कीजिए, और ये रिसेंटली अभी काफी news में भी है। छह अगस्त और नौ अगस्त, ये दो इतनी इंपॉर्टेंट डेट है वर्ल्ड हिस्ट्री में अगर आप लोग उठाकर देखोगे।
जिसके चलते जापान के ऊपर USA के द्वारा बॉम्ब गिराए गए थे। तो यहाँ पर उसी से रिलेटेड यहाँ पर क्वेश्चन है। पहला बोला गया फैटमैन। फैटमैन जो था यहाँ पर ये हिरोशिमा पर गिराया गया था 6 अगस्त 1945 में। इसी के साथ में तीन दिन बाद यानी कि 9 अगस्त को एक दूसरा बॉम्ब गिराया गया जिसको लिटिल बॉय बोला गया नागासाकी नागासाकी के ऊपर। कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है ये बताना है। ए में बोला गया वन ओनली, बी में टू, सी में बोथ, डी में डी में नाइदर वन नो टू। तो सही आंसर क्या है यहाँ पर A B C F D. Attempt कीजिए क्वेश्चन को, वीडियो के एंड में फिर मैं आप लोगों को आंसर बताऊंगा। आगे चलते हैं, देखते हैं कौन से आर्टिकल आज हम लोग को डिस्कस करने हैं। काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, पर आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं, कल मैंने आप लोगों के लिए जो वीडियो आप लोगों को बोली थी न्यू एजुकेशन पॉलिसी की, वो कंप्लीट वीडियो मैंने बना दी है। इसी के साथ में जो इंपॉर्टेंट डेज की वीडियो थी वो भी बना दी है और दोनों की पीडीएफ भी आप लोगों को टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा दी गई है। बाकी सारी पीडीएफ अब तक की आप लोग यहाँ पर टेलीग्राम पर प्रोवाइड कराई जा चुकी है, एक जगह इकट्ठी मिल जाती है, जितने भी सारे लेक्चर होते हैं वो पीडीएफ जाकर आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के नीचे मिल जाएगा, Study Lover VeeR के नाम से टेलीग्राम है और एक लाख चौदह हजार के करीब बच्चे वहां पर जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो आप लोग भी उसका पार्ट बन सकते हैं। नोटिफिकेशन भी नहीं आता तो भी आप लोगों को फायदा होगा। आइए बात करते हैं आर्टिकल्स के बारे में। यहाँ पर ये जो दो आर्टिकल है यहाँ पर आप लोग कंडीशन अभी देखने को मिली केरला के अंदर में, एक तो जहाज जो बेसिकली वहां पर क्रैश हो गया और दूसरा जो लैंडस्लाइड यानी कि जो वहां पर अभी मानसून की वजह से जो वहां पर मड स्लाइड हुआ उसके बारे में बात की जा रही है। तो दोनों आर्टिकल को डिस्कस करूंगा काफी डिटेल में और कई सारी बातें आप लोगों को इंटरेस्टिंग जानने को मिलेगी इसके बारे में। इंडिया और USA के रिलेशन को बेसिकली चेक किया जा रहा है बैकग्राउंड में रखकर चाइना को भी, तो जानेंगे इसके बारे में क्या क्या बातें की जा रही है। नेक्स्ट यहाँ पर जो बात की जा रही है आप लोगों को पता है जो अभी जो हीरस हिरोशिमा नागासाकी से रिलेटेड जो हम लोगों ने news देखी तो उसी के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। तो थोड़ा सा डिटेल में जानेंगे इसके बारे में। सेकंड पेज पर कुछ खास नहीं है आज, क्योंकि यहाँ पर तो बात की जा रही है कोविड नाइन्टीन के बारे में कि जो कोविड नाइन्टीन की जो डेथ हो रही है उनको कम रिपोर्ट किया जा रहा है, यानी कि ज्यादा लोगों की जान जा रही है हमारी कंट्री में, पर लेकिन उनको दिखाया नहीं जा रहा है ताकि लोगों के माइंड में खौफ ना बैठ जाए उसको लेकर। तो इसके बारे में बात की जा रही है। तो स्टार्टिंग से ही हो रहा है, ये आप लोगों ने देखा होगा जहां पर भी कोई दंगे होते हैं, कोई उल्टी सीधी हरकतें होती है, मरते कितने लोग हैं बताए कम जाते हैं ताकि जनता जो है वो फ्रस्ट्रेट ना हो जाए, उसके चलते कंट्री में शांति बनी रहे। और यहाँ पर भी बोला जा रहा है कि जो डेटा है उसको ढंग से कलेक्ट नहीं किया जा रहा है, ये कंडीशन आप लोगों को देखने को मिल रही है। ये यहाँ पर जो बोला जा रहा है, यहाँ पर बोला जा रहा है कि आज के डेट में मंडे है, मंडे को जो एडिटर को लेटर लिखते हैं तो ये उनको रिप्लाई करते हैं, तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं होता है। ये साइड वाला आर्टिकल यहाँ भी डेटा कलेक्शन के बारे में बात करें कि डेटा कलेक्ट जिस तरीके से किया जा रहा है वो क्वेश्चन मार्क लगा रहा है यहाँ पर ड्यूरिंग पेंडेमिक, चाहे वो किसी भी एरिया के डेटा के बारे में क्यों ना बात कर लें, ठीक है। ये यहाँ पर ये आज का कार्टून देखेंगे और यहाँ पर भी ये कोविड नाइन्टीन के बारे में ही है कि कहाँ कहाँ पर कितना ज़्यादा इंपैक्ट पड़ रहा है। तो आप लोग जानते ही हैं कि हर जगह इंपैक्ट देखने को मिल रहा है कोविड नाइन्टीन का, तो यहाँ पर फिलहाल उसी के बारे में एनालिसिस किया गया है, ठीक है। तो यही सारी बातें हैं घुमा फिरा कर कि कहाँ से कितना टैक्स इकट्ठा हो रहा है। तो देखिए ये एक ऐसा इंपैक्ट है, ये टेम्परेरी आप लोगों को देखने को मिलेगा। जैसे ही सिचुएशन जो है वो कंट्रोल होती नजर आएगी, तुरंत जो है इकोनॉमी एक सही पैटर्न में चलती हुई नजर आएगी, हालांकि थोड़ा टाइम लेगी यहाँ पर, ठीक है। तो टैक्स रिवेन्यू कहाँ से कितना इकट्ठा हो रहा है, इनकम टैक्स जो है लोगों की, देखिए टैक्स जो है वो कम आएगा क्योंकि व्यापार कम चल रहा है, कॉर्पोरेट टैक्स की बात कर लीजिए चाहे इनकम टैक्स की बात कर लीजिए। और जब लोगों के पास में पैसा नहीं होगा तो खर्च भी कम करेंगे, तो उसमें भी आप लोगों को कमी देखने को मिलेगी। तो हर एक लेवल पर डिफरेंस नजर आएगा।
ये है आज का कार्टून, आप लोग इसको देखिए क्या बोला जा रहा है। एक वो यहाँ पर बोला जा रहा है कि वर्किंग ऑन वैक्सीन, दूसरा बोला जा रहा है कि एनालाइजिंग सेलिब्रिटी डेथ। तो यहाँ पर ये किस तरीके से क्या-क्या चीजें दिखाने की कोशिश कर रहा है ये पर्टिकुलर कार्टून, इस पे लगभग आप लोग 30 से लेके 40 शब्द अपना लिखने की कोशिश कीजिएगा, जिससे आप लोग स्टार्टिंग में चीजों को लिखना जान जाएं, ठीक है। तो ये आप लोगों के सामने एक तरीके से पिक्चर परसेप्शन टेस्ट की तरीके से आप लोग ले लीजिए, जो भी SSB देने जाते हैं उस टाइम पर आप लोगों का होता है। तो ये एक अच्छा जिस्ट आप लोगों को देगा, एक राइटिंग प्रैक्टिस कराएगा स्टार्टिंग में छोटे बेस पर, ठीक है। आगे बढ़ता हूँ। जो ये आर्टिकल है, हालांकि मैंने कल जो हमारी नैनो मैगजीन थी उसमें भी डिस्कस कर लिया था और संडे के डिस्कशन में भी डिस्कस किया था, पर लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो संडे में आर्टिकल नहीं देखते हैं, तो इसकी वजह से इसको हल्का सा एक ओवरव्यू में आप लोगों को यहाँ पर भी देकर चलूंगा। हम लोगों ने डिटेल में डिस्कस किया था, तो यहाँ पर इसके बारे में जानेंगे। यहाँ पर जो बात की जा रही है केरला में अभी एक जो लैंड, केरला में अभी जो यहाँ पर एक एयरक्राफ्ट जो क्रैश हुआ उसके बारे में बात की जा रही है। तो यहाँ पर बेसिकली जो आप लोगों को देखने को मिलेगा, आप लोगों से मैं बात करूंगा ये बेसिकली एयरपोर्ट के बारे में। तो यहाँ पर ये एयरपोर्ट आप लोगों को देखने को मिल रहा है बीचों बीच, ये यहाँ पर एयरपोर्ट है। तो ये जो एयरपोर्ट है यहाँ पर अभी ये क्रैश देखने को मिला, तो आखिर ये क्रैश क्यों देखने को मिला तो उसके बारे में मैं आप लोगों से बात करने वाला हूं। तो ये पूरा एयरपोर्ट आप लोग देखिए, थोड़ा सा आप लोगों को ये हाइट पर नजर आएगा, जैसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो नॉर्मली आप लोगों को यहाँ पर एक हाइट दिख रही होगी, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर ये वाला जो पोर्शन है ये काफी ऊंचा है, ये वाला पोर्शन काफी ऊंचा है। इसको अगर आप लोग ऐसे भी देख सकते हैं तो आप लोग यहाँ पर सामने से देखिए तो ये पूरा एयरपोर्ट आप लोगों के सामने है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग वन सेकेंड, ज़्यादा ही स्पीड हो गई, एक मिनट, चलिए फिर से सर्च कर लेते हैं एयरपोर्ट को, गुम हो गया हमारा एयरपोर्ट, एक मिनट रुकिएगा बस। तो जो एयरपोर्ट है यहाँ पर ये थोड़ा सा एलिवेटेड आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। इसको अब आप लोग यहाँ पर देखते हैं, ये देखिए यहाँ पर ये पूरा इस तरीके से ये इसका एक, एक टॉप व्यू आप लोगों को देखने को मिल रहा है, ठीक है। अगर इसको थोड़ा सा आप लोग ऐसे देखेंगे तो आप लोग और अच्छे से इसको समझ पाएंगे। तो यहाँ पर अगर नॉर्मल आसपास वाला एरिया आप लोग देखेंगे तो उससे थोड़ा सा ये एयरपोर्ट जो है ये काफी आप लोगों को जो एलिवेटेड यानी कि ऊपर उठा हुआ नजर आएगा, ठीक है। कितने भी अंदर आप लोग जाकर यहाँ पर देख सकते हैं। अब आप लोग समझ पा रहे होंगे इस एयरपोर्ट को आप लोग अच्छे से देख भी पा रहे होंगे, ठीक है। अब आप लोग यहाँ पर इसको देखेगा तो ये है पूरा एयरपोर्ट। तो ये एयरपोर्ट जो है ये थोड़े से एलिवेटेड एरिया में बनाया गया है। तो ये एलिवेटेड इस तरीके के एयरपोर्ट हमारी कंट्री में ये पहले भी कई बार news में रहते थे और इनकी वजह से कई बार यहाँ पर जो लोगों की जान गई है। 2010 में भी एक ऐसा इंसिडेंट देखने को मिला था, जानेंगे उसके बारे में। तो ये जो यहाँ पर आप लोगों को ये एरिया नजर आ रहा है, ये आप लोग देखिए काफी उठा हुआ एरिया है। अगर कोई जहाज अपने आप को यहाँ पर नहीं रोक पाया तो फिर वो आगे आएगा चलता चलता और वो आकर यहाँ पर इस साइड में खाई में गिर जाएगा। यही कंडीशन अभी यहाँ पर देखने को मिली। जो जहाज था वो यहाँ पर अपने आप को नहीं रोक पाया, वेदर भी थोड़ी कंडीशन खराब थी तो इसकी वजह से आकर यहाँ पर गिर गया। तो क्या-क्या चीजें हैं, क्या-क्या टेक्निकलिटीज हैं, थोड़ा सा इसके बारे में हम लोग समझ लेते हैं। ये कोझिकोड केरला के अंदर अभी ये कंडीशन आप लोगों को देखने को मिली, तो इसी के बारे में थोड़ा सा हम लोग समझिए कि ये चला कहाँ से था।
हमारी कंट्री में आप लोगों को पता है कोविड नाइन्टीन के चलते बाहर से अपनी कंट्री के लोगों को हम लोग वापस ला रहे हैं, तो ये दुबई से चला इंडिया के लिए। तो यहाँ पर ये फ्लाइट जो है वो तो आराम से आ गई, पर लेकिन जब लैंडिंग करने की बात आई तो जो पायलट थे वो लैंडिंग नहीं करा पाए। इससे पायलट की कैपेबिलिटी के ऊपर क्वेश्चन मार्क लगाना भी सही नहीं है, क्योंकि जो पायलट थे वो काफी एक्सपीरियंस खिलाड़ी थे, ऐसा नहीं है कि उनको एक्सपीरियंस नहीं था, पर लेकिन कई बार जो कंडीशन होती है वो फेवरेबल नहीं होती है। एक तो आप लोगों को पता है मानसून का टाइम चल रहा है, काफी लार्ज स्केल पर कंडीशन देखने को मिलती है बारिश की, उसी के साथ में वेदर और भी खराब रहता है, विजिबिलिटी अच्छी नहीं रहती है और भी कई सारी सिचुएशन खराब हो जाती है। तो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था, दो तरीके से आप लोग को एयरपोर्ट देखने को मिलेंगे। एक तो एयरपोर्ट वो है कि जो कि नॉर्मल प्लेन जमीन पर बने हुए हैं, तो वो एयरपोर्ट जो आप लोगों को देखने को मिलेंगे उन एयरपोर्ट में कंडीशन ये रहती है कि आप लोगों के आगे काफी ज्यादा मार्जिन रहता है, यानी कि जगह रहती है अच्छी खासी, तो वहां पर भी काफी सारी एक तरीके से अगर यहाँ पर किसी तरीके से जहाज को नहीं रोक पाए तो आगे भी ऐसी जगह पड़ी रहती है कम से कम ढाई सौ तीन सौ मीटर कि आप लोग आगे जाकर आसानी से ब्रेक लगा सकते हैं, यानी कि गलती करने का चांस आप लोगों के हाथ में होता है। पर लेकिन अगर आप लोग यहां पर इस तरीके के जो एयरपोर्ट पर काम कर रहे हैं, जैसे मैंने अभी आप लोगों को यहां पर दिखाया ये वाला जो एयरपोर्ट है, अगर इस तरीके के एयरपोर्ट पर आप लोग काम कर रहे हैं तो इनको बोला जाता है table top airport. Table top airport में आप लोगों के पास में कोई भी ऐसा चांस नहीं होता है कि आप लोग गलती कर सकें, क्योंकि ये वाला जो एक्स्ट्रा जो मार्जिन होता है वो नॉर्मली ज्यादा देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि जगह ही नहीं होती है, पहाड़ी के ऊपर बनाया गया तो इतनी जगह कहां से लाएंगे, वो तो इमरजेंसी के लिए बना दिया गया ताकि यहां पर लोगों का काम चलता रहे। तो इस तरीके की कंडीशन में अगर जरा सी भी गलती आप लोग कर रहे हैं तो सीधा ये समझिए कि एक मौत को बुलावा आप लोग दे रहे हैं। तो जो पायलट थे वो जहां पे उनको लैंड करना था वहां पे लैंड ना करके थोड़ा सा लैंड आगे किए, और उसी के साथ में फिर ब्रेक लगाने के बाद भी जो ये जहाज था वो फिसलता हुआ चला गया और खाई में जाकर गिर गया। तो सिचुएशन यहां पर ये बनी डायरेक्ट देखने के लिए कि इंसान जो है कई बार एक तरीके से समझ नहीं पाता है कि उसको क्या डिसीजन लेने हैं, तो फिर ऐसी दुर्घटनाएं देखने को मिलती है और पायलट की भी यहाँ पर जान गई और भी कई सारे लोगों की जान चली गई। तो इसी के बारे में यहाँ पर यह पूरा आर्टिकल है। ये जो किसका था, ये जो बेसिकली प्लेन था, तो ये याद रखिएगा ये एयर इंडिया एक्सप्रेस यानी कि ए आई ई का ये प्लेन था। कई बार आप लोगों से डायरेक्ट जो आप लोग तैयारी करते हैं एग्जाम की, इस तरह के क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। कौन सा मिशन यहाँ पर चल रहा था जिसके तहत हम लोग लोगों को अपनी कंट्री में ला रहे थे, तो ये वंदे भारत मिशन। वंदे भारत मिशन हमारी कंट्री में स्टार्ट किया गया ताकि बाहर फंसे हुए लोगों को अपनी कंट्री में वापस लाया जा सके, पर लेकिन कंट्री में वापस तो लाए, अपनी जमीन पर तो आ गए, पर लेकिन उनकी जान नहीं बचा पाए। तो अट्ठारह लोग, दो क्रू मेंबर यहाँ पर इनकी जान चली गई। इसी के साथ बहुत सारे लोग जो हैं वो यहाँ पर इंजर्ड हो गए, जो फ्लाइट यहाँ पर दुबई से चली थी। तो दुबई से अपनी जान बचा कर आए, पर लेकिन अपने ही घर में आकर इनकी जान हम लोग नहीं बचा पाए। तो ये सिचुएशन जो आप लोगों को यहां पर देखने को मिल रही है, तो ये इस तरीके की कंडीशन अगर आप लोग देखें, बहुत सारे लोग हमारी कंट्री के बाहर की कंट्री में रह रहे हैं आज के डेट में, कई सारे जॉब कर रहे हैं, कुछ पढ़ाई कर रहे हैं, कुछ ट्रैवल के लिए गए थे, और भी कई सारी सिचुएशन यहाँ पर बन जाती है। अपने यार अपने यार दोस्त रिश्तेदार से मिलने के लिए कई सारे लोग जाते हैं, तो उनको लाना तो वहां से बाईस मार्च को हमारी कंट्री में लॉकडाउन लगा, तो लाना तो तभी था, पर लेकिन तब तक उनको वेट करना पड़ा क्योंकि काफी लंबे समय से जो फ्लाइट नहीं है वो अलाउ नहीं की जा रही थी इन सब सिचुएशन की वजह से। तो सात अगस्त को यहाँ पर इनकी जो ट्रिप थी ये स्टार्ट हुई, पर लेकिन एक डिजास्टर का रूप इसके द्वारा ले लिया गया क्योंकि कंडीशन जो तैयार की गई मानसून के द्वारा और जो रनवे था वहां पर जहां पे फिसलन हो रही थी, तो वो सारी एक तरीके से जो टेबल टॉप एयरपोर्ट था वो चीजें यहाँ पर संभाल नहीं पाया, तो ये कंडीशन सामने निकल कर आई। अब थोड़ा सा इसके बारे में कुछ टेक्निकलिटीज भी हम लोग जानेंगे और कुछ और इंपॉर्टेंट बातें आप लोगों को जानने को मिलेगी। सबसे पहले तो ये क्वेश्चन काफी ज्यादा news में है कि टेबल टॉप एयरपोर्ट क्या होते हैं। टेबल टॉप एयरपोर्ट जो होते हैं वो एक ऐसे एयरपोर्ट होते हैं जिनको किसी प्लेटू यानी कि कुछ ऊंचे स्थान या फिर हिली एरिया को जो प्लेन कर कर बनाया जाता है, ये ऐसे एयरपोर्ट आप लोग को देखने को मिलेंगे। तो इसलिए जगह ज्यादा नहीं होती है, जगह यहाँ पर लिमिटेड ही होती है और ऐसा कोई एक अकेला एयरपोर्ट नहीं है केरला के अंदर में, हमारी कंट्री में और भी कई जगह एयरपोर्ट देखने को मिलेंगे, जैसे लिंगपुई मिजोरम, इसी के साथ में शिमला और कुल्लू मनाली हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट यहाँ पर बात की जा रही है पाक्योंग सिक्किम के अंदर में, मैंगलोर कर्नाटका और कोझिकोड और यहाँ पर कन्नूर, ये केरला के अंदर आप लोग को देखने को मिलेंगे। आखिर यहाँ पर पहाड़ी पर क्यों इस तरीके से एयरपोर्ट बनाए जाते हैं, तो इसके लिए एक अच्छा सा उदाहरण मैं आप लोगों को दूंगा कि अगर आप लोग यहाँ पर साइड वाली, अगर आप लोग एक बार यहाँ पर देखिए, अगर आप लोग यहाँ पर इस पर्टिकुलर एरिया की बात करेंगे ना, मैक्सिमम ये पर्टिकुलर जो एरिया आप लोग को देखने को मिल रहा है ये हमारी कंट्री का वेस्टर्न घाट है। तो यहाँ पर मैक्सिमम आप लोगों को पहाड़ियां देखने को मिलेगी। तो इसी के चलते यहाँ पर अगर कुछ काम भी करना है तो कुछ ऑल्टरनेटिव निकालना पड़ेगा, तो ऑल्टरनेटिव यहीं से निकल के आता है। UPSC क्वेश्चन पूछ चुकी है प्रीलिम्स में, आप लोगों को याद भी होगा अगर पुराने क्वेश्चन पेपर देखें कि वेस्टर्न घाट में कितने राज्य हमारी कंट्री में आते हैं। तो गुजरात हो गया, महाराष्ट्र हो गया, गोवा हो गया, कर्नाटका हो गया और केरला हो गया। और इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर है तमिलनाडु का भी पोर्शन आप लोगों को वेस्टर्न घाट में देखने को मिलेगा। तो छह राज्य हमारे वेस्टर्न घाट में काउंट किए जाते हैं। आप लोगों से क्वेश्चन ये कि ईस्टर्न घाट में कौन कौन सा राज्य हमारी कंट्री में आते हैं, ये आप लोगों को बताना है, ठीक है। तो इसको जाकर देखिएगा, हो सकता है कि फ्यूचर में कोई क्वेश्चन आप लोगों से बन जाए, तो माइंड में क्लैरिटी होनी चाहिए। तो ये क्वेश्चन है होमवर्क है आप लोगों का, ठीक है। आगे आप लोगों से यहाँ पर बात करूं तो बात की जा रही है इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन जो है, इसका मैंने हेडक्वार्टर कल ही बताया था, याद होगा आप लोगों को, लिखिए कमेंट बॉक्स में, रिविजन करते रहा कीजिए। देखिए कई बार ऐसी स्टेटमेंट बन जाती है कि हेडक्वार्टर यहाँ पर है, हालांकि वो स्टेटमेंट ज़्यादा मायने नहीं रखते क्योंकि UPSC नहीं मांगती है कि कोई फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन मांगे, पर फिर भी अगर आप लोगों को याद रहेंगी कुछ चीज़ें जो रिपीट होती रहेंगी कई बार, तो आप लोगों के लिए फायदेमंद ही रहेगा उसके कंपेयर में जिसको नहीं पता है एग्जाम में, ठीक है। तो अगर बात करें इंडिया के बारे में हमारी कंट्री में, तो इंडिया के अंदर भी यहाँ पर स्टैट्यूटरी एविएशन बॉडी है जो कि रेफर करती है कि अगर कोई इस तरीके की ऑपरेशन उनको कैसे लेकर चलना है। पर लेकिन हमारी कंट्री में जो टेबल टॉप एयरपोर्ट है वो कई सारे देखने को मिलेंगे, और जबकि जब इंटरनेशनल लेवल पर हम लोग जाते हैं इनके बारे में कहीं मेंशन ही नहीं है। ये बिल्कुल ऐसे जैसे मैंने आप लोगों को उदाहरण दिया था जैसे बजट के बारे में, बजट शब्द हर एक इंसान यूज करता है कि बजट प्रस्तुत किया जाना है, पर लेकिन संविधान में हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें कहीं भी बजट नहीं लिखा हुआ है, उसमें लिखा हुआ है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ठीक है। तो ये वर्ड वहां पर यूज किया जाता है। तो इसीलिए यहाँ पर ये कंफ्यूजन में डालने के लिए पास्ट में क्वेश्चन पूछा जा चुका है यहाँ पर कई बार एग्जाम में भी कि बजट जो है वो मेंशन कर रखा है यहाँ पर संविधान के अंदर, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। तो ये बातें आप लोग ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है यहाँ पर, ये काफी इंपॉर्टेंट है। जब बात करते हैं आर ई एस ए के बारे में, इसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं रनवे एंड सेफ्टी एरिया, यानी कि जो रनवे एरिया है और जो सेफ्टी एरिया है उसके बारे में बात की जाती है तो 240 मीटर के करीब यहां पर ये होना चाहिए अगर आप लोग चाहते हैं। यानी कि जैसे मैंने अभी आप लोगों को यहां पर दिखाया आप लोग यहाँ पर ये मैं दिखा रहा था, तो जैसे यहाँ पर ये रनवे एरिया आप लोगों को देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो आगे थोड़ा सेफ्टी एरिया भी होना चाहिए। रनवे एरिया चलिए चलिए सही है, पर लेकिन सेफ्टी एरिया कितना है, ये तो रनवे एरिया हो गया आप लोगों का सारा, जहां से वो उतरेगा और फिर आगे बढ़ेगा, पर लेकिन सेफ्टी एरिया के बारे में कौन बात करेगा, उसके बारे में बात ही नहीं कर रहे हैं, तो वो कंडीशन भी हम लोगों को समझनी पड़ेगी। तो इसके चलते अगर सेफ्टी एरिया नहीं रहेगा तो फिर क्या होगा, फिर सिचुएशन वही होगी जैसा अभी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिला कि जो जहाज है वो आप लोगों को वो आप लोगों को खाड़ी में गिरते हुए नजर आएंगे, ठीक है। तो फिर वो सिचुएशन आप लोगों के सामने निकल कर आएगी। एयरपोर्ट दूर चला गया, ठीक है, ज़्यादा ज़्यादा दूर होता है कई बार, चलिए ठीक है। तो I hope कि आप लोगों के माइंड में क्लैरिटी आ रही होगी। तो जो ये एरिया है ये यहाँ पर क्लियर होना चाहिए। नॉर्मली 90 मीटर तो होना ही चाहिए, 240 मीटर तक रहे तो अच्छा है, 90 मीटर तो मिनिमम होना ही चाहिए। ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन बोल रही है, जो कि टेबल जो कि यहाँ पर टेबल टॉप एयरपोर्ट के लिए जो बिल्कुल ये जगह खत्म हो जाती है तब कंडीशन ऐसी बनती है। सिविल एविएशन मिनिस्ट्री के बारे में अगर आप लोगों से बात करूँ मैं यहाँ पर, तो आप लोगों को देखना चाहिए कि इनको स्क्रूटनी करनी चाहिए क्या क्या गलती हुई है, क्योंकि पहली बार ऐसी गलती नहीं हो रही है, पहले भी ऐसी गलती हो चुकी है, ठीक है। तो आप लोगों को ये गलतियां सुधारनी चाहिए। जो यहाँ पर ये क्रैश अभी हुआ है, ये आगे आने वाले टाइम में क्या क्या प्रॉब्लम है उसको चेक करना चाहिए और ट्रांसपेरेंटी ट्रांसपेरेंसी यहां पर होनी चाहिए कि इमीडिएटली इसका सोल्यूशन निकाला जा सके। नेक्स्ट यहां पर इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि हमारी कंट्री में एयर ट्रैफिक कंट्रोल से रिलेटेड ऑर्गेनाइजेशन है, जिसको एटीसी के नाम से आप लोग जानते हैं, जिसको एयर ट्रैफिक कंट्रोल हम लोग बोलते हैं। ये ऑर्गेनाइजेशन हमारी कंट्री में वेदर कंडीशन के बारे में बात करती है। जब यहाँ पर कोई भी फ्लाइट के बारे में हम लोग बात करते हैं तो विजिबिलिटी, रेन और हवा कैसी चल रही है, ये सारी चीजें इंपैक्ट डालती हैं एक फ्लाइट के ऊपर। तो इनके बारे में बताती है क्या क्या चीजें। तो विजिबिलिटी अगर बिलो मिनिमम हो तो हम लोग को यहाँ पर उसको चीजों को अलाउ नहीं करना चाहिए, तो यहाँ पर पायलट को रोक भी दिया जाता है लैंड करने से, ठीक है। पर लेकिन जो एटीसी है वो यहाँ पर can not stop the pilot, क्योंकि पायलट खुद डिसीजन लेगा उसके बारे में कि उसको कहां पर लैंड करना है, ठीक है, क्योंकि वो उसको बस इंस्ट्रक्शन दे सकती है, बाकी डिसाइड पायलट को करना पड़ेगा। एक और मैं यहां पर इंटरव्यू सुन रहा था, उसमें एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट जानने को मिला। वो इंटरेस्टिंग फैक्ट क्या था, वो इंटरेस्टिंग फैक्ट यहां पर यह बताया गया कि जो भी पायलट यहां पर फ्लाइट एक तरीके से उड़ाते हैं उनको यहां पर इसके बारे में बता दिया जाता है कि नॉर्मल फ्लाइट कैसे उड़ानी है, सारी इंस्ट्रक्शन उनके पास में रहती है। पर लेकिन जब यहां पर ये इस तरीके के एयरपोर्ट आते हैं जो थोड़ा सा ऊंचाई पर होते हैं और जिनके आगे मार्जिन नहीं होता है, इनके लिए कोई स्पेशल ट्रेनिंग नहीं कराई जाती है, इनके लिए कुछ थोड़ी सी बस इंस्ट्रक्शन चेंज कर दी जाती है, बाकी उसी इंसान को उसी तरीके से यहाँ पर प्लेन उड़ाना होता है। तो ये एक्यूरेसी के ऊपर डिपेंड करता है कितने एक्यूरेट है। बिल्कुल ऐसे जैसे एग्जाम में आप लोग क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हैं, अगर जरा सा भी आप लोग चूके तो वो एक एक मार्क्स आप लोगों का लेके नहीं डूबेगा, वो एक तरीके से पेनल्टी भी आप लोगों के ऊपर लगाएगा, यानी कि नेगेटिव मार्किंग भी आप लोगों की होगी। तो इस तरीके से आप लोग इसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं। तो उसी के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है, तो ये यहाँ पर हम लोग को थोड़ा देखना पड़ेगा। नेक्स्ट यहाँ पर इंडियन एविएशन जो हमारी कंट्री का सेक्टर है उसको जो इंटरनेशनल लेवल की ऑर्गेनाइजेशन के जो स्टैंडर्ड है उनको फॉलो करना चाहिए, अपने ही हिसाब से काम नहीं करना चाहिए, नई टेक्नोलॉजी को फॉलो करना चाहिए ताकि ऐसी दुर्घटनाएं आगे देखने को नहीं मिले। तो एक तरीके से prevention is better than cure, यानी कि अपनी सुरक्षा है बचाव के अंदर ही। तो वही चीजें आप लोग यहां पर देख सकते हैं। ओके, एक तो ये था केरला के बारे में, दूसरा केरला में एक और कंडीशन देखने को मिली, यहाँ पर लैंडस्लाइड हुई। लैंडस्लाइड का मतलब क्या होता है, मान लीजिए पहाड़ी है ऊपर, आप लोग मान लीजिए क्या है, जैसे यहाँ पर दिख रही है ये पहाड़ी, अगर यहाँ पर कोई ऐसा कट कट कर कर यहाँ पर इनके द्वारा कोई बिल्डिंग बनाई गई, कोई और एक्टिविटी की गई, तो जैसे ही थोड़ा सा भी अर्थक्वेक यानी कि भूकंप आया या फिर ज्यादा बारिश आ गई, कोई और कंडीशन बनी, तो ये जो पहाड़ी होती है फिसल फिसल कर नीचे आने लगती है। अगर इसके बॉटम में आप लोगों ने मकान बना रखे हैं तो ये समझिए सारे के सारे मकान भी कई बार डूब जाते हैं, पूरे के पूरे घर बह जाते हैं। कई सारी वीडियोज भी आप लोगों ने देखी होगी जब तकड़े वाली बारिश होती है। तो ये दोनों दुर्घटनाएं केरला के अंदर आप लोगों को देखने को मिली, तो इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। पर इससे पहले आप लोगों के सामने क्वेश्चन है। क्वेश्चन बात कर रहा है कि डेवलपमेंट गोल मस्ट, एक तरीके से हम लोग जो डेवलपमेंट गोल अपने फॉलो करते हैं, परस्यूट करते हैं विदाउट ब्रीचिंग इन्वायरमेंट रेगुलेशन, यानी कि डेवलपमेंट कीजिए पर लेकिन इन्वायरमेंट को भी ध्यान में रखिए, उसको ब्रीच नहीं करना है, उसका उल्लंघन नहीं करना है। विकास के कार्य करिए जितना ज्यादा आप लोग कर सकते हैं, पर लेकिन विकास के साथ में इन्वायरमेंट को आप लोग नहीं छोड़ना है, ठीक है। तो इन्वायरमेंट के साथ भी आप लोग यहां पर काम करना है, ओके। तो ये कंफ्यूजन आप लोग के माइंड में नहीं होना चाहिए, तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक है। आइए आगे चलते हैं, यहाँ पर बात करेंगे। तो यहाँ पर जो सबसे पहले बात की जा रही है, ये बात की जा रही है फोरकास्ट के बारे में। हमारी कंट्री में आप लोगों को देखने को मिलता है जब मानसून के बारे में बात करते हैं, जो कि जून से स्टार्ट होती है, जून जुलाई अगस्त सितंबर, तो यहाँ तक चलती है और अक्टूबर तक रिटर्निंग मानसून आने लगते हैं। तो उसके बारे में कई बार फोरकास्ट की जाती है कि ये गुड है, नॉर्मल है। अब की बार भी फोरकास्ट कुछ ऐसी ही की गई, पर लेकिन गुड और नॉर्मल में ये नहीं रहता है कि गुड और नॉर्मल का मतलब होता है कि सही रहेगी, पर लेकिन कहीं फ्लड आ रही है, जैसे ब्रह्मपुत्रा वैली के अंदर आसाम में फ्लड आ गई, मुंबई में आप लोगों को कौन कौन कोस्टल मुंबई में फ्लड देखने को मिला, और अभी केरला में ये लैंडस्लाइड आप लोगों को देखने को मिला। तो इससे लग रहा है कि आप लोगों को ये चीजें नॉर्मल और गुड चल रही हैं, नहीं, ये गुड नहीं बन गई है, अभी यहाँ पर ये खिचड़ी बन गई है, क्योंकि यहाँ पर नॉर्मल बोलना एक अलग बात है, कहीं कहीं ज्यादा बारिश हो जा रही है, कहीं कहीं कम बारिश हो जा रही है, जहां कम बारिश है उसके लिए भी नॉर्मल नहीं है, जहां ज्यादा बारिश होगी उसके लिए भी नॉर्मल नहीं है। तो एवरेज इसको नॉर्मल बोला जाता है लगाकर। तो क्या ये सही फोरकास्ट हम लोग कर रहे हैं, तो उसके बारे में हम लोग को थोड़ा सोचना चाहिए। अभी जो यहाँ पर कंडीशन देखने को मिली, बाईस लोगों की जान चलेगी, तो ये जो बाईस लोगों की जान चलेगी और बहुत सारे जो होमलेस हो गए, क्योंकि कई सारे लोगों के जो घर बार भी यहाँ पर डूबे टूटे बर्बाद हो गए, तो उसके चलते हम लोगों को समझना चाहिए कि पास्ट में ऐसी कंडीशन पहले भी बन चुकी है, तो हम लोग क्यों उनसे क्यों नहीं कुछ सीखते हैं, ठीक है। तो थ्री टू फोर टाइम जो आप लोगों को देखने को मिलेगा, कई बार मोर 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 बारिश आप लोगों को देखने को मिलेगी कुछ डिस्ट्रिक्ट में, जिसको हम लोग नॉर्मल बोलते हैं। तो एक नया नॉर्मल यहाँ पर तैयार हो जाता है, तो ये नया नॉर्मल भी हम लोग को समझना पड़ेगा। तो ये नया नॉर्मल जो है हम लोग को एक तरीके से डेवलपमेंट मॉडल जो भी हम लोग लेकर चलते हैं उसमें काउंट करके चलना पड़ेगा। जब भी आप लोग अपना टाइम टेबल बनाते हैं ना, उस टाइम टेबल को आप लोग बिल्कुल आइडियल बनाते हैं, इस टाइम सोना है, इस टाइम उठना है, एक मिनट भी इधर उधर नहीं होना है। पर लेकिन ऐसी लाइफ नहीं चलती है, लाइफ में कोई प्रॉब्लम जरूर आएगी, किस दिन पढ़ने का भी मन नहीं होगा, किस दिन कोई घर में कोई फंक्शन होगा, किस दिन पता चला कोई किसी का एक्सीडेंट हो गया या किसी की डेथ हो गई। तो हर टाइम कोई माइंड की जो स्टेबिलिटी है वो एक जैसी नहीं रहती है। अगर आप लोग अपने एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं और वहां पर आप लोग आप लोग सेवेंटी से एट्टी परसेंट अगर आप लोग अचीव कर पा रहे हैं अपना टाइम टेबल, तो आप लोग सही पोजीशन पे हैं।
तो 80 से 90 के बीच में भी अगर कर पा रहे हैं, अगर कर पा रहे हैं आप लोग, तो आप लोग बहुत अच्छी पोजीशन में हैं। 100% चीजें पॉसिबल नहीं हो पाती हैं क्योंकि लाइफ जो है वो प्रैक्टिकल तरीके से चलती है और जो पेज पर हम लोग टाइम टेबल बनाते हैं वो हाइपोथेटिकल होता है, तो उसको लेकर फ्रस्ट्रेट नहीं होना है आप लोगों को, वो चीजें लाइफ का पार्ट है, उसको टैकल करके चलना है और यही आप लोगों को ये जॉब भी सिखाती है जिसके लिए आप लोग प्रिपेयर कर रहे हैं। तो ये बातें आप लोग ध्यान रखिएगा। तो पहले जो प्रॉब्लम रही है उनसे सीखिए और उसके बेस पर काम करिए, पर लेकिन ऐसा नहीं किया जाता है। लैंड स्लिप या फिर लैंड स्लाइड जो वेस्टर्न घाट में, ये आप लोगों को इसकी अच्छी हिस्ट्री देखने को मिलेगी, पहली बार नहीं हो रहा है ऐसा यहाँ पर, पहले भी यहाँ पर ऐसा हुआ है, ठीक है। तो तनु वेट्स मन्नू वाली बात, पहले भी ऐसा हुआ है। <laughs> तो वही कंडीशन यहाँ पर बोली जा रही है। 2018 की अगर बात करें आप लोग तो यहाँ पर जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा बताया गया कि केरला के अंदर लगभग 67 मेजर लैंडस्लाइड आप लोगों को और सेवरल माइनर लैंडस्लाइड 1961 से लेकर 2013 तक देखने को मिले। तो यहाँ पर पहली बार ऐसा नहीं हो रहा है, लंबे समय से यहाँ पर ये एक्टिविटी चल रही है, पर लेकिन कंडीशन क्या है, हम लोग अपनी आंखें नहीं खोल रहे हैं, जिसकी वजह से ऐसी दुर्घटनाएं देखने को मिलती है। तो नेशनल जो लैंडस्लाइड जो जो ससेप्टेबिलिटी है यहाँ पर एक तरीके से मैपिंग की, वो हम लोग को समझनी पड़ेगी, यानी कि एक तरीके से इसके लिए प्रोग्राम भी है हमारी कंट्री में, तो इसको हम लोग को ध्यान देकर चलना पड़ेगा ये क्या बता रहा है। कई सारे वर्ड जो होते हैं ना उनमें टंग स्लिप होने लगते हैं। <laughs> नेशनल लैंडस्लाइड ससेप्टेबिलिटी, ठीक है, तो यहाँ पर ये मैपिंग है, एक तरीके से संवेदनशीलता इसको आप लोग बोलते हैं। तो इससे रिलेटेड जो प्रोग्राम है यहाँ पर ये बताता है कि किन किन एरिया में ऐसी एक्टिविटी देखने को आप लोगों को मिल सकती है। वेस्टर्न घाट हो गए हमारी कंट्री में, जो भी आप लोगों को मैंने बताया, नॉर्थ ईस्ट के हमारे राज्य हो गए, अगर आप लोग मैप में देखिएगा तो नॉर्थ ईस्ट के राज्य आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेंगे। जैसे आप लोग यहाँ पर देखते हैं ये पर्टिकुलर एरिया, ठीक है, वेस्टर्न घाट हो गया, नॉर्थ ईस्ट के राज्य हो गए, उत्तराखंड हो गया, तो ये पर्टिकुलर एरिया आप लोग को देखने को मिलेंगे। जैसे जम्मू एंड कश्मीर हो गया, जहां पर इस तरह की एक्टिविटी होने के चांसेस काफी ज्यादा रहते हैं। थर्टीन ऑफ फोर्टीन जो डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पर अगर बात करें लैंडस्लाइड से रिलेटेड यहाँ पर ग्रसित हैं केरला के अंदर अगर हम लोग देखते हैं, और यहाँ पर काफी ज्यादा पॉपुलेशन पाई जाती है जो कि लगभग 800 स्क्वायर, जो कि 800 स्क्वायर किलोमीटर के अंदर देखने को मिलेगी, यानी कि एक किलोमीटर के अंदर 800 के करीब लोग आप लोगों को नजर आ जाएंगे। तो इस टाइम पर तो कम से कम हम लोगों को फोकस देकर चलना चाहिए। तो नेशनल लैंडस्लाइड ससेप्टेबिलिटी जो मैपिंग है इसके द्वारा यहाँ पर जो स्टेट है, डिस्ट्रिक्ट है, उनके चलते हम लोग को यहाँ पर जो भी इनके द्वारा सजेशन दिए गए हैं उनको इनकॉर्पोरेट करना चाहिए जब हम लोग अपनी प्लानिंग करते हैं। तो ये कंडीशन देखने को मिलती है। इसी के साथ में जो अर्थक्वेक आते हैं, कई बार आप लोगों को भूकंप देखने को मिलते हैं, तो अर्थक्वेक के टाइम पर भी आप लोग यहाँ पर चीजों को समझना पड़ेगा कि जहां भी नेचुरल हजार्ड्स कहीं देखने को आप लोगों को मिलते हैं तो उसको कैसे नॉर्मलाइज आप लोगों को करना है। क्योंकि हमारी कंट्री में अगर आप लोग देखिए सिस्मिक जोन के उस तरीके से बांटा हुआ है, आप लोग देखते हैं जो जोन सेकंड है यहाँ पर ये लीस्ट एक्टिव सिस्मिक जोन है, यानी कि जहां पर आप लोग को ये वाला एरिया देखने को मिल रहा है, ये वाला एरिया, यहाँ पर भूकंप आने के चांसेस काफी कम है। दूसरे नंबर पर मॉडरेट सिस्मिक जोन है, तो केरला जो आता है वो मॉडरेट सिस्मिक जोन में आता है, तो यहाँ पर भूकंप आने के चांसेस थोड़े ज्यादा है। हाई सिस्मिक जोन जो है थोड़ा सा यहाँ पर ये डार्क वाला देखने को मिलेगा, तो टोटल मिलाकर हिमालयन वाला रीजन एक अच्छा खासा हाई सिस्मिक जोन है। और जो हाईएस्ट जो आप लोगों को लैंडस्लाइड देखने को मिलती है नॉर्मली अगर देखें तो जोन फाइव जहां पर अर्थक्वेक काफी ज्यादा आते हैं, तो नॉर्थ ईस्ट का पूरा राज्य आप लोग को देखने को मिलेगा।
अगर जियोग्राफी आप लोगों का ऑप्शनल है या फिर आप लोगों से क्वेश्चन बन सकता है, आप लोगों के एरिया में कोई अर्थक्वेक आया, अर्थक्वेक की कोई घटना बनी है, तो आप लोगों का एरिया कौन से जोन में आता है, तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए। तो इसके बेस पर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा अगर आप लोग आइडेंटिफाई कर रहे हैं अपने राज्य को कि कौन से जोन में आता है। जैसे ये वाला जो राज्य हो गया मध्य प्रदेश, ये दो जोन में आप लोगों को देखने को मिल रहा है, तो लिस्ट और इसी के साथ में मॉडरेट जोन में, तो यहाँ पर लिस्ट और मॉडरेट लिखिएगा। तो इस तरीके से आप लोग काउंट कीजिएगा। गुजरात के बारे में अगर मैं आप लोगों से बात करूं तो ये आप लोगों को यहां पर तीन जोन में नजर आएगा, मॉडरेट, हाई और हाईएस्ट, ठीक है। तो ये तीन जोन में आप लोगों को देखने को मिल रहा है। तो इस तरीके से कमेंट बॉक्स में आप लोगों को बताना है कि आप लोगों का राज्य जो है वो कौन से जोन में आता है, और ये पता भी होना चाहिए। डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से एग्जाम में पूछ लेंगे, फिर आप लोग इधर उधर देखोगे, ठीक है। तो ऐसा नहीं करना है। तो इसी के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। सिस्मिक जोन मैप हमारे सामने है, तो उसको हम लोग देखिए साइंटिफिक तरीके से कहाँ कहाँ पर क्या क्या कंडीशन है यहाँ पर। पर लेकिन ऐसा नहीं है कि यूनिक है यहाँ पर, बस केरला के अंदर ये कंडीशन देखने को मिलती है, और जगह भी देखने को मिलती है, पर लेकिन हम लोग इंप्लीमेंट नहीं करते हैं। इंप्लीमेंटेशन ऐसा नहीं है कि केरला ही यहां पर ये लापरवाही कर रहा है, बहुत सारे राज्य आप लोगों को लापरवाही करते हुए नजर आ जाएंगे। तो न्यू क्लाइमेट नॉर्मल अभी देखने को मिल रहा है, पता नहीं है क्या सही है क्या गलत है। जैसे पेंडेमिक नाइन, जैसे पेंडेमिक ने यहाँ पर जो कोविड नाइन्टीन है उसने नया नॉर्मल तैयार कर दिया, ऐसे इसने भी एक नया नॉर्मल तैयार कर दिया गया है। तो फ्रीक्वेंसी हाई इंटेंसिटी जो अभी आप लोगों को एक कंडीशन देखने को मिल रही है, कहीं सूखा तो कहीं बारिश, तो इस तरीके की कंडीशन जो बन रही है। तो यहाँ पर अनसाइंटिफिक तरीके से हम लोग अगर कोई कट करते हैं, मान लीजिए हम लोगों ने क्या किया, एक पहाड़ी को कट करके उसके अंदर से सुरंग बना दी, तो अगर कोई भी पत्थर ऐसा होगा जो कि वहां पर उसके अंदर कोई कमी होगी तो वो एकदम फिसल कर नीचे पड़ेगा और आगे आने वाले टाइम में लोगों की जान लेगा। तो इसकी वजह से सोइल इरोजन भी काफी देखने को मिलता है, यानी कि मिट्टी का कटाव होता है पानी के बहाव के साथ में, तो जो सोइल है वहां पर वो भी खेती करने लायक भी नहीं रहती है। तो ये सारी जो पॉलिसी में आप लोगों को इंप्लीमेंट करना पड़ेगा और इसके लिए फंडिंग भी आप लोगों को देनी पड़ेगी। तो डिजास्टर मैनेजमेंट के बारे में जब हम लोग बात करते हैं तो हमारी कंट्री में एक ऑर्गेनाइजेशन है जो दो हज़ार चार के बाद में बनाई गई थी जब सुनामी देखने को मिली, तो दो हज़ार पांच में बनाई गई थी डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी। अच्छा, आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, कल ही मैंने आप लोगों को ये जो हमारी एनालिसिस वाली वीडियो आती है उसमें बताया था, disaster management central level, state level और डिस्ट्रिक्ट लेवल पर कौन कौन इसको हाई, कौन कौन इसको एक तरीके से जो हेड होते हैं इसके, ये आप लोगों को बताना है। ये इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को पता होना चाहिए इसके बारे में। तो यहाँ पर देखिए ये सारी जो कुछ चीजें इसमें अवॉइडेबल हैं, जैसे कि मैं आप लोगों को बोलूं कि आप लोगों का प्रीलिम्स आराम से निकल जाएगा, पर लेकिन आप लोगों को प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, यानी कि फेल होना अवॉइडेबल है अगर आप लोग प्रैक्टिस अच्छे से करेंगे तो। पर लेकिन प्रैक्टिस नहीं करते हैं तो आप लोग उसको एक तरीके से और एक्सेप्ट करते हैं कि हमको फेल होना है, तो प्रैक्टिस करिए तो प्रीलिम्स आप लोग का आराम से क्लियर हो जाएगा। तो इस तरीके से आप लोग समझिए, तो अवॉइडेबल सिचुएशन है जो अवॉइड कर सकते हैं आप लोग, पर लेकिन आप लोग लापरवाही कर कर उसको एक तरीके से जैसे गवर्नमेंट काम करती है, आप लोग भी अपनी प्रिपरेशन में कई बार ऐसे ही करते हुए नजर आते हैं। तो डेवलपमेंट को ध्यान में रखते हुए एनवायरनमेंट को बर्बाद नहीं करना है, वरना फिर दुर्घटनाएं ऐसी देखने को मिलेगी जो आप लोगों ने अब तक देखी है और इससे भी खतरनाक देखने को मिल सकती हैं, ठीक है। तो ये था कंप्लीट आर्टिकल। अब क्वेश्चन का आंसर देने की कोशिश कीजिएगा।
ग्रुप में भी आंसर आप लोग लिख सकते हैं या फिर वीडियो के नीचे भी आप लोग अटेम्प्ट कर सकते हैं। एक दूसरे का आंसर रिव्यू क्या कीजिए और अच्छे से आंसर कीजिए। आगे बढ़ता हूँ। नेक्स्ट जो आर्टिकल है यहाँ पर ये बात कर रहा है हिरोशिमा नागासाकी के अंदर भी जो कंडीशन आप लोगों को देखने को मिली। आप लोगों को पता है, मैंने आप लोगों से डिस्कस भी किया था ये पर्टिकुलर डे हम लोगों ने डिस्कस किया था यहाँ पर एक डे जिसको हम लोगों ने बोला था यहाँ पर क्या, ये हम लोगों ने हिरोशिमा डे के डे का नाम दिया था इसको। 6 अगस्त को ये देखने को मिला हिरोशिमा, जब यहाँ पर एक बॉम्ब गिराया गया जिसका नाम था लिटिल बॉय। ठीक है, तो जो क्वेश्चन मैंने पूछा था वो देखिएगा आप, जो लास्ट में क्वेश्चन का आंसर दूंगा। तो लिटिल बॉय था यहाँ पर, ये हिरोशिमा पर गिराया गया 6 अगस्त 1945 में। तो ये सेकंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पर ये कंडीशन देखने को मिली, क्योंकि सेकंड वर्ल्ड वॉर को एंड करना था तो USA को यहाँ पर एक तरीके से एक्सपेरिमेंट भी करना था, तो उसने डायरेक्ट ही एक्सपेरिमेंट कर दिया जापान के ऊपर, जिसकी वजह से एक त्रासदी देखने को मिली। तो ये कंडीशन जो यहाँ पर निकल कर आई, ये कंडीशन यहाँ पर क्या दिखाती है कि हम लोग किस तरीके के माहौल में जी रहे हैं। तो लिटिल बॉय जो है ये यहाँ पर अगस्त 6 1945 में गिराया गया हिरोशिमा के ऊपर। डायरेक्ट क्वेश्चन बन गया है, पास्ट में भी पूछा गया है। तीन दिन बाद यानी कि 9 अगस्त को फैटमैन गिराया गया नागासाकी के ऊपर, जिसकी वजह से एक डेढ़ लाख जो लोग हैं वो धुआं बन गए यहाँ पर, एक तरीके से वेपराइज्ड हो गए यहाँ पर लगभग डेढ़ लाख लोग। एक लाख तीस हजार के लोग करीब लोग ऐसे हैं जो आज की डेट में भी यहाँ पर उस टाइम पर भी प्रॉब्लम देखने थे, जो कि एक तरीके से इस धरती पर एक तरीके से अपनी जिंदगी बड़ी बुरे तरीके से जी रहे हैं। तो लगभग पिछहत्तर साल यहाँ पर पूरे हो गए हैं। आज की डेट में हम लोग इसको कैसे लेकर चल रहे हैं वो चीजें हम लोग को अंडरस्टैंड करनी पड़ेगी। सोशियो इकोनॉमिक हेल्थ इमरजेंसी जो आप लोग को देखने को मिलती है, एक तरीके से आप लोग समझ सकते हैं कि अगर हम लोगों ने नहीं समझा कि ये कितना खतरनाक है और कंटिन्यूअस हम लोग ऐसे ही पैटर्न में चलते रहे जैसे चलते आ रहे हैं, तो आने वाले टाइम पर ये बहुत खतरनाक साबित और ज्यादा हमारे लिए होगा। तो एक तरीके से जो न्यूक्लियर का जो रिस्क है वो एक तरीके से चलता रहता है, ये बिलो द सरफेस आप लोगों को देखने को मिलेगा और ज्यादा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। रीजन क्या है? रीजन आप लोग यहां पर समझिए, आज की डेट में ऑल ओवर वर्ल्ड में कहां कहां पर कितने न्यूक्लियर वेपन है। तो ये नौ कंट्री है जिनके नाम भी आप लोगों को पता होने चाहिए। नो कंट्री न्यूक्लियर वेपन राज्य की कैटेगरी में आते हैं। तो यहां पर रसिया है जिसके पास में सबसे ज्यादा है, सात हजार के करीब, छह हजार आठ सौ के करीब USA के पास में। तीसरे नंबर पर आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा फ्रांस जिसके पास में तीन सौ के करीब है। चौथे नंबर पर आप लोगों को देखने को मिलेगा चाइना दो सौ सत्तर, UK दो सौ पचास, फिर पाकिस्तान यहां पर आप लोगों को नजर आएगा एक सौ चालीस, फिर इंडिया एक सौ तीस, इजराइल अस्सी और नॉर्थ कोरिया बीस। ठीक है, तो टोटल मिलाकर नौ कंट्री ऐसी आप लोगों को देखने को यहां पर मिल रही हैं जिनके पास में न्यूक्लियर वेपन है। तो ये न्यूक्लियर वेपन जो ये लिए बैठे हैं, तो कई बार बोला जाता है कि डिटरेंस क्रिएट करने के लिए है। डिटरेंस का मतलब क्या होता है, आप लोगों के मोहल्ले में किसी के पास में बंदूक है तो आप लोग भी सोचेंगे बंदूक लेकर आओ, अगर उसके साथ में आप लोगों के रिलेशन ज्यादा अच्छे नहीं रहते हैं तो वो बार बार बंदूक लेकर आता है, गलियों में लेकर घूमता रहता है, छत पर खड़ा होकर उसको साफ कर रहा है दिखाने के लिए कि मेरे पास में बंदूक है। तो लोग जो रहते हैं उनके माइंड में डर लगने लगता है कि यार कल को ये बंदूक लिए हुआ है, जरा सी देर में ठाए ठाए करके जरा सी देर में किसी की भी जान ले सकता है। तो अपनी सेफ्टी के लिए सामने वाले को डिटरेंस क्रिएट करने के लिए तो आप भी बंदूक लेकर आते हो। तो यहां पर क्या हो गया, यहां पर देखने को मिलेगा आप लोगों को जिसके पास में न्यूक्लियर बम है, पास पास वाली कंट्री ये सोचती है कि कल को यार ये हमारे ऊपर कब्जा करने की न सोचने लगे, तो हमारे पास भी न्यूक्लियर बम होना चाहिए ताकि इसको पता रहे कि हम भी अपनी हैसियत इस तरीके से रखते हैं कि कल को अगर तुम हमारे एक चांटा मारोगे तुम्हारे दो चांटे मारोगे तो एक चांटा हम भी मारेंगे, तुम हमारी दो सिटी बर्बाद करोगे तो एक सिटी तो हम भी कम से कम ले डूबेंगे। तो वो नहीं है कि हम तो डूबेंगे सनम पर तुमको भी ले डूबेंगे। <laughs> तो वही कंडीशन यहाँ पर देने की बात की जा रही है। तो डिटरेंस क्रिएट करने वाली बात होती है यहाँ पर, यही डिटरेंस क्रिएट किया गया नॉर्थ कोरिया के द्वारा USA को लेकर, इसीलिए USA जो है अब तक नॉर्थ कोरिया को अपने कंट्रोल में नहीं कर पाया। वरना बहुत सारे एरिया ऐसे हैं जैसे लीबिया हो गया, सीरिया हो गया, ये ऐसे ऐसे एरिया हैं जैसे आप लोगों को देखने को मिलते हैं जहां पर ऑलरेडी USA जरा सी देर में जाकर घुसता है और अपनी दादागिरी दिखाने लगता है, पर लेकिन इसकी ये दादागिरी यहाँ पर नहीं चली, ठीक है। तो उस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। तो जो हिरोशिमा नागासाकी अगर आप लोग मैप में देखिएगा तो ये जापान है, ऊपर हिरोशिमा है, नीचे थोड़ा नागासाकी है, तो इनके ऊपर बम यहाँ पर गिराए गए, ठीक है। अपनी कंट्री कंपेयर में अगर आप लोग इसको देखना चाहेंगे तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ये यहाँ से जाकर आप लोगों को यहाँ पर जापान के अंदर जाना पड़ेगा यहाँ पर, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर एरिया के बारे में बात की जा रही है। तो देखिए डिटरेंस क्रिएट करने वाली जब बात आती है, मैंने आप लोगों को एक क्राइसिस के बारे में बताया था जिसको आप लोग बोलते हैं क्यूबन क्यूबन मिसाइल क्राइसिस, ठीक है। तो फिदल कास्त्रो जो थे यहाँ पर, इनके टाइम पर यहाँ पर ये क्यूबन मिसाइल क्राइसिस देखने को मिला और फिदल कास्त्रो की जब जान गई तब यहाँ पर इसके ऊपर हम लोगों ने आर्टिकल डिस्कस किया था, ठीक है। तो जो ये आर्टिकल है ये <laughs> ये आर्टिकल जो है ये ट्वेंटी एट नवंबर 28 नवंबर 2016 का आर्टिकल मैंने आप लोगों से डिस्कस किया था। आप लोगों ने वो वीडियो देखी है, फर्स्ट वीडियो थी जो मैंने कभी भी यूट्यूब पर बनाई थी, यानी कि जो मैंने अपनी पहली वीडियो यूट्यूब पर बनाई थी वो थी यहाँ पर ये, जिसमें मैंने फिदल कास्त्रो के बारे में बात की थी, क्योंकि कुछ दिन पहले यहाँ पर फिदल कास्त्रो की जान गई थी, तो क्यूबन मिसाइल क्राइसिस देखने को मिला। क्यूबन मिसाइल क्राइसिस क्या था, तो इसको आप लोग समझने के लिए आप लोग यहाँ पर ये मैप देखिए। जिस टाइम पर कोल्ड वॉर चल रहा था तो उस टाइम पर ये क्यूबा है यहाँ पर, तो क्यूबा के अंदर जो यूएसएसआर हुआ करता था, यानी कि रसिया आज के डेट में आप लोग बोल सकते हैं, उसने अपना मिसाइल सिस्टम ले जाकर रखने की बात की। यहाँ पर मिसाइल सिस्टम ले जाकर रखा जिससे कि यहाँ पर USA को थ्रेट क्रिएट किया जा सके, ताकि USA से अपनी बात मनवाई जा सके और USA को डराया जा सके। क्योंकि रसिया के आसपास जो सारी कंट्री है, जैसे साउथ कोरिया हो गया और भी आसपास वाली कंट्री है, रसिया के आसपास वाली कंट्री के जो जो USA है वो अपना बेस बना रहा है, तो इसने सोचा क्यों ना हम भी कुछ ऐसा ही करें। तो यहाँ पर यह लगने लगा था कि वर्ल्ड वॉर थर्ड यहां पर होने वाली है, ये ऐसी कंडीशन यहां पर बन गई थी उस टाइम पर। क्यूबन मिसाइल क्राइसिस किस साल में हुआ, ये साल आप लोगों को कम से कम याद होना चाहिए, तो इसके बारे में आप लोग बताइएगा। तो उस टाइम पर कंडीशन यहां पर बनी, तो फिर चीजों को संभाला गया जैसे तैसे करके। तो अगर किसी के पास में इस तरीके से बॉम्ब है, ठीक है, किसी के पास में इस तरीके से वेपन है, तो वो देखिए उसको यूज करने की कहीं ना कहीं कोशिश जरूर करेगा। तो ये बातें आप लोगों को देखने को मिलेगी कि अगर किसी के पास में यहाँ पर इस तरीके से आप लोगों को न्यूक्लियर वेपन देखने को मिलेगा तो आप लोग समझ सकते हैं कि वो एक तो थोड़ा ताव में रहेगा। जैसे अभी नॉर्थ कोरिया जरा जरा सी बात पर USA को बोलते हैं कि मेरे पास में न्यूक्लियर बम है, तो वो सही चीजें नहीं है। कोल्ड वॉर के ड्यूरेशन में एक तरीके से आमने सामने तो लड़ाई नहीं कर रहे थे, पर लेकिन फिर भी सबके माइंड में डर रहता था कि हाँ ऐसा कुछ हो सकता है। तो अब हम लोग को यहाँ पर उसको वो वाली कंडीशन बंद करनी चाहिए। इसके बाद में चीजें कैसे चली कोल्ड वॉर के बाद में, कोल्ड वॉर के बाद में क्या हुआ कि यूएसएसआर का विघटन हो गया और USA अकेला पावरफुल कंट्री बनकर आया, यानी कि वर्ल्ड में पुलिसिंग का काम करने लगा कि जहां पर भी कोई दिक्कत होती है ये अपनी जीप लेकर गाड़ी लेकर पहुंच जाता था वहां पर कि चलिए कुछ कमा कर लेकर आते हैं, जैसे पुलिस करती है नॉर्मली। तो एक तरीके से जो मीडिया कंपेन है उसके बारे में अगर हम लोग बात करें तो वो एक पॉजिटिव इंपैक्ट यहां पर डाल सकता है। इन सब चीजों को अब हम लोग को दूर रखना चाहिए क्योंकि पेंडेमिक जो है वो ऑलरेडी खतरनाक सिचुएशन कर रहा है और अगर कोई यहां पर ऐसा इंपैक्ट पड़ता है तो ये फिजिकल Economic, social, political, health, environment, psychological, यानी कि हर तरीके से इंसान की लाइफ को बर्बाद करते हैं ये अगर कोई इस तरीके की दुर्घटना बनती है। जैसे वहां पर बॉम्ब गिराया गया हिरोशिमा नागासाकी पर, आप लोगों को लगता है कि आज की डेट में भी वहां पर जो लोग हैं वो खुश रह रहे हैं, आज की डेट में वहां पर उनको प्रॉब्लम झेलनी पड़ती है, तो ये सिचुएशन क्रिएट हो जाती है। तो जो क्रिएटिव मीडिया है यहाँ पर वो एक ऐसा पिच तैयार कर सकती है ताकि फ्यूचर में कोई ऐसी कंडीशन देखने को नहीं मिले, और रेस्पेक्ट करें हम लोग ह्यूमैनिटी का और इन सब चीज़ों से डिस्टेंस बनाकर रखें। और जो जिसके पास में भी ये वेपन है इनको थोड़ा सा इनको थोड़ा सा दूर रखने की कोशिश करें। हमारी कंट्री में हालांकि एक अच्छी पॉलिसी है कि जब तक कोई हमारे ऊपर न्यूक्लियर वेपन यूज नहीं करेगा हम लोग सामने वाले के ऊपर यूज नहीं करेंगे, पर लेकिन ऐसी चीजें पॉसिबल नहीं होती है। जब गुस्सा आता है इंसान को, कोई फ्रस्ट्रेशन के जोन में पहुंच जाता है, तो फिर ये सारी चीजें साइड में रखने लगता है इंसान, ठीक है। तो इसलिए थोड़ा सोचने के लिए हम लोग को मजबूर होना पड़ता है ऐसे टाइम पर, तो इसलिए कंडीशन बिल्कुल डिफरेंट है, ठीक है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है यहाँ पर ये इंडिया और USA के रिलेशन के बारे में बात कर रहे हैं। इंडिया और USA के रिलेशन खासकर चाइना को ध्यान में रखते हुए तो कई सारी इंटरेस्टिंग बातें यहाँ पर बताई गई हैं, थोड़ा सा समझ लेते हैं। USA जो है वो एक तरीके से आज से नहीं पुराने समय से इंडिया के साथ में अपनी अच्छी पार्टनरशिप रखने की कोशिश करता है, पर लेकिन कुछ टाइम पर इंडिया के द्वारा भी कुछ ऐसे स्टेप उठाए गए जिससे USA काफी नाराज हुआ, तो उसके चलते कंडीशन कुछ और बन गई। तो USA के जो USA की बात की जा रही है, जो प्रेसिडेंट फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट हुआ करते थे USA के अंदर 1940s में, उनके द्वारा ब्रिटेन के जो प्राइम मिनिस्टर थे विंस्टन चर्चिल, उनके ऊपर प्रेशर बनाया गया कि इंडिया को आजाद करो, ठीक है। As a formal ally world war second का था, तो इसलिए यहां पर उनके द्वारा प्रेशर बनाया गया कि इंडिया को आप लोग आजाद कीजिए, इंडिया को आजाद कराने की बात की गई। और फिर 1947 में हमारी कंट्री आजाद हुई। डेमोक्रेसी, फंडामेंटल राइट, प्रेस की फ्रीडम के बारे में बात की और नॉन वायलेंस को लेकर 26 जनवरी 1950 में हमारी कंट्री का संविधान आ गया, जब हम लोग एक इंडिपेंडेंट और सोवरन कंट्री के तरीके से आगे बढ़ने लगे। जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़े तो यहाँ पर काफी कुछ कंडीशन होने लगी। कोल्ड वॉर की कंडीशन चल रही थी तो सब अपने अपने साइड में लोगों को मिलाने की कोशिश कर रहे थे। उस टाइम पर USA के द्वारा हम लोग को ऑफर किया गया यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के लिए परमानेंट सीट, जिसमें पांच मेंबर हैं आज के डेट में। पांच मेंबर हैं यहाँ पर USA, रसिया, फ्रांस, चाइना और ब्रिटेन। तो ये पांच मेंबर आप लोगों को देखने को मिलेंगे। एक सीट यहां पर जो चाइना को मिली हुई है वो इंडिया को देने की बात की गई थी, पर इंडिया ने ऑफर जो है एक्सेप्ट नहीं किया और एक तरीके से यहां पर ये जो ऑफर था वो चाइना के लिए कंपेन किया कि चाइना को ये सीट मिल जाए। हिंदू चीनी भाई भाई वाले नारे उस टाइम पर हम लोग लगाते थे, पर लेकिन कंडीशन आप लोग समझ सकते हैं, वही चाइना आज के डेट में सबसे ज्यादा सर में दर्द हमारे कर रहा है जो यहाँ पर देखने को मिल रहा है। USA के बारे में अगर बात करें तो 1972 में जो USA था यहाँ पर, ठीक है, तो USA यहाँ पर एक तरीके से तब एक्सेप्ट किया कि हाँ चलिए अब सही है, वरना 1972 तक वो इस तरीके से अपोज करता रहा कि चाइना को ये सीट नहीं मिलनी चाहिए, पर लेकिन फिर जो थी कंडीशन चेंज हुई और यहाँ पर चाइना को ये सीट मिल गई और एक तरीके से स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप में भी यहाँ पर एंटर करने की कोशिश की गई। तो कंडीशन जो थी वो एक अलग लेवल की आई। 1953 में इंडिया जो था वो थोड़ा सा टिल्टेड हो गया साउथ जो सोवियत यूनियन है और चाइना की तरफ को कोरियन वॉर के ड्यूरेशन में। कोरियन वॉर यानी कि कोरिया को, जो कोरिया की जो वॉर चल रही थी जिसमें नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया दो ब्लॉक डिवाइड हो चुके हैं। नॉर्थ कोरिया जो था वो कम्युनिस्ट कंट्री के तरीके से काम कर रहा है और साउथ कोरिया जो था वो यहां पर एक तरीके से, आप लोग मैप देखें थोड़ा सा, तब समझ पाएंगे। यहाँ पर ऊपर आप लोगों को नॉर्थ कोरिया देखने को मिलेगा और ये हो गया साउथ कोरिया। तो नॉर्थ कोरिया कम्युनिस्ट कंट्री यहाँ पर यानी कि रशिया के इन्फ्लुएंस में था और चाइना के इन्फ्लुएंस में था। साउथ कोरिया यहाँ पर कैपिटलिस्ट कंट्री देखने को मिल रहा था। तो इस तरीके से यहाँ पर जो कंडीशन थी, और इंडिया क्या हुआ वो भी उनकी तरफ को ही टिल्ट होता हुआ यहाँ पर नजर आया। तो USA को भी यहाँ पर गुस्सा आया, तो USA ने भी अपना थोड़ा पैटर्न चेंज किया, पाकिस्तान की साइड में अपने आप को कन्वर्ट कर टिल्ट कर दिया थोड़ा सा। तो साउथ एशिया जो था वो अगेंस्ट सोवियत यूनियन एक तरीके से यहाँ पर समझते हैं पाकिस्तान पॉसिबली जो काउंटर करना एक तरीके से यहाँ पर जब USA था तो वो साउथ पाकिस्तान की तरफ को टर्न हो गया, तो पाकिस्तान को फेवर करने लगा। तो USA जब पाकिस्तान को फेवर करने लगा तो यहां पर साउथ एशिया ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन और इसी के साथ में सेंट्रल ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, यहां से इसको सपोर्ट करना स्टार्ट किया। और इसी के साथ में एड और यहां पर कई सारे आर्मामेंट यानी कि पैसा भी दिया और हथियार भी दिए पाकिस्तान को। उन्हीं पैसे और हथियार के बल पर पाकिस्तान आगे बढ़ा। पाकिस्तान इंडिया के साथ में सोचने लगा अपने आप को कंपेयर किया जाए, मुंगेरी लाल के सपने देखने लगा पाकिस्तान। तो पाकिस्तान की मिलिट्री और इकोनॉमिक डेवलपमेंट और जो एनसेट और कंटिन्यूअस जो कल्चर है जो डेमोक्रेसी की, वो इंडिया के साथ में एक मैच करने लगा, जबकि उसका कोई मैच था ही नहीं, ठीक है। तो ये बिल्कुल अलग तरीके के लेवल पर यहां पर चलना पड़ा। तो वही है कि कहां कहां राजा भोज, कहां जहां दो कहां राजा भोज, कहां गंगूराम तेली, कुछ ऐसा करके है ना वो, तो वो वाली कंडीशन आप लोगों को देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये सिचुएशन यहां पर निकल कर आती है। तो यहां पर पाकिस्तान इंडिया के साथ में अपने आप को कंपेयर करने लगा USA की सपोर्ट से, और वही उसका जो उत्साह था वो वॉर में कन्वर्ट हो गया। पाकिस्तान के साथ में 1965, 1971 और 1999 की जो वॉर देखने को मिली वो कहीं ना कहीं एक तरीके से खुद की तो इतनी हैसियत नहीं थी कि वो अपना काम कर सके, पर लेकिन USA बैकग्राउंड में खड़ा था, इसलिए वो ऐसी हरकतें कर रहा था। इवन 1971 की वॉर में जब यहां पर बांग्लादेश को एक नई कंट्री बनाने की बात की गई, जिसको हम लोग पहले वेस्ट पाकिस्तान बोलते थे, पता होगा आप लोगों को, हिस्ट्री में आप लोगों ने पढ़ा होगा, इसको हम लोग ईस्ट पाकिस्तान बोलते थे और इसको हम लोग वेस्ट पाकिस्तान बोलते थे। बाद में यहां पर ये वेस्ट पाकिस्तान जो था वो बांग्लादेश बन गया जब यहां पर ये वॉर चली। तो उस टाइम पर यहां पर क्या था, USA जो था वो पाकिस्तान के सपोर्ट में था। इवन यहां पर सेवंथ फ्लीट जो टास्क फोर्स थी वो यहां पर पाकिस्तान की हेल्प करने के लिए USA ने यहां पर भेजा विद न्यूक्लियर वेपन, जिसमें इंडिया के अपोज में खड़ा हुआ था USA. तो यूएसएसआर हमारे साइड में आया क्योंकि उस टाइम पर इंदिरा गांधी जी के द्वारा फ्रेंडशिप ट्रीटी साइन की गई थी यूएसएसआर के साथ में, तो वो हमारी हेल्प करने के लिए यहां पर आ गया। तो चीजें जो थी थोड़ी नॉर्मल हो गई, वरना कंडीशन कुछ और होती आज की डेट में। अगर आप लोग बात करें हमने जो पास्ट में मिस्टेक की है, एक तरीके से अलग अलग जो स्टेप उठाए जिसके चलते कई सारी कंट्री को हम लोगों ने गलत तरीके से देखा है, तो वो पास्ट की मिस्टेक हम लोग को सुधार लेनी चाहिए और USA के साथ में अच्छे रिलेशन बनाने चाहिए। पर लेकिन ये क्लीन स्लेट नहीं है कि आप लोग आसानी से रिलेशन बना लेंगे, क्योंकि USA के साथ में रिलेशन बनाना एक टेढ़ी खीर है आज के डेट में। अगर आप लोग देखते हैं, एक तो USA में इलेक्शन आने वाले हैं, ठीक है, अब नवंबर के महीने में, तो देखने वाली बात होगी कौन प्रेसिडेंट यहां पर बनकर आता है नवंबर में। अगर बात करें डेमोक्रेटिक जो पार्टी है और प्रेसिडेंशियल जो कैंडिडेट है जो बाइडेन, वो हमारे लिए काफी अपोजिट हो चुके हैं, क्योंकि हमारी कंट्री में जब सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट किया गया जो कि पार्लियामेंट में पास किया गया, और उस पार्लियामेंट में टू बाई थर्ड मेजोरिटी के द्वारा यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा हमारी कंट्री में जो गवर्नमेंट यहां पर काम कर रही है तो उसके द्वारा ये चीजें पास कराएगी, पर फिर भी क्रिटिसाइज किया गया। तो इसके चलते जो USA है उसकी जो अपोजिशन है वो हमारी कंट्री के फेवर में काम नहीं करी। अगर जीत कर आती है तो हमको रिलेशन मेंटेन करने में थोड़ी सी मुसीबत होगी। USA के बारे में बात करें तो USA बोलता है कि रशिया से S four hundred air defence system मत खरीदो, पर हम लोग ये खरीद रहे हैं, तो USA इससे गुस्सा है। USA चाहता है कि हम लोग अपने ट्रूप्स, अपनी आर्मी फोर्स को हम लोग थोड़ा अफगानिस्तान में भी उतारें।
तो ये हम लोग नहीं कर रहे हैं, इसको हम लोग बिल्कुल अलग तरीके से देख रहे हैं। तो USA इसकी वजह से भी गुस्से में है। तो USA जो है वो काफी गुस्से में हमसे है कई सारी चीजों को लेकर, जो कि हम लोग उसकी बातें नहीं मान रहे हैं। इंडिया को नीड है USA की सपोर्ट की और उसकी अलाई की, खासकर cyber warfare, satellite mapping China and Pakistan की। इसी के साथ में इंटरसेप्ट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन को इंटरसेप्ट करने की क्या बातें चल रही हैं, इंटेलिजेंस ऑन टेररिस्ट के ऊपर जो गैदरिंग होती है वो देखने को मिलेगा, और कंट्रोल एक तरीके से controlling military and inter service जो इंटेलिजेंस है पाकिस्तान से रिलेटेड, वो सब चीजें भी आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो इंडिया को इसकी काफी ज्यादा जरूरत है। तो इंडिया को मिलकर काम करना चाहिए अपने फायदे के लिए, और ऑल ओवर वर्ल्ड की शांति के लिए भी इंडिया, USA और चाइना को मिलकर काम करना चाहिए, तभी एक हेल्दी इन्वायरमेंट हम लोग ला पाएंगे ऑल ओवर वर्ल्ड में। तो ये बातें यहां पर बताने की कोशिश की जा रही है, ठीक है। तो ये था कंप्लीट आर्टिकल। I hope कि आप लोगों ने अच्छे से एंजॉय किया होगा। क्वेश्चन देख लेते हैं और उसका आंसर। फैटमैन जो है यहाँ पर ये है नागासाकी के लिए, और लिटिल बॉय जो है ये है यहाँ पर हिरोशिमा के लिए। तो दोनों स्टेटमेंट मैंने अपोजिट कर दी, तो आंसर यहाँ पर डी हो गया, ठीक है। तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए माइंड में। तो ये था टोटल आज का डिस्कशन। I hope कि आप लोगों ने अच्छे से एंजॉय किया होगा। नेक्स्ट लेक्चर पे मिलता हूं, तब तक इसी तरीके से लाइफ को एंजॉय करते रहिए। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करा। तब तक के लिए जय हिंद।